दोस्तों, आज का जो हमारा वीडियो है ये Redmi Note 9 के ऊपर है। और दोस्तों, इस फ़ोन को हम सेटिंग के थ्रू कैसे फॉर्मेट करते हैं या रीसेट करते हैं इसके बारे में मैं बताया हूँ। तो दोस्तों, सबसे पहले हम सेटिंग ओपन कर लेते हैं और सेटिंग ओपन करने के बाद दोस्तों हम अबाउट फ़ोन पे क्लिक करते हैं। और अबाउट फ़ोन पे दोस्तों क्लिक करने के बाद सबसे नीचे में हमारा एक ऑप्शन दिया होता है Factory Reset. दोस्तों उस पर हम क्लिक करते हैं और नीचे में हमारा इरेज ऑल डाटा का ऑप्शन आप लोगों को दिख रहा होगा, उस पर क्लिक कर देते हैं। और जैसे ही इरेज ऑल डाटा पे हम क्लिक करते हैं, अपने फ़ोन में जो भी हम पिन पैटर्न पासवर्ड लगाए होते हैं उसको हम डालते हैं और डालने के बाद नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं तो हमारा ऐसे अटेंशन मोड लिख के आ जाता है। और नीचे में नेक्स्ट स्टेप का ऑप्शन आप लोग देख रहे हैं, यहाँ पे नंबर चल रहा है। जैसे ही ये हमारा ज़ीरो होता है, जैसे ज़ीरो हो गया, फिर नेक्स्ट का ऑप्शन आता है, फिर हम नेक्स्ट करते हैं। फिर यहाँ पे हम जैसे ही नेक्स्ट क्लिक करेंगे ये फिर हमारा नंबर चलने लगता है और ये नंबर हमारा ज़ीरो तक आता है। और जैसे ही ओके कर देते हैं हमारा फ़ोन एक अपने आप बंद हो जाता है और बंद होने के बाद दोबारा से ऑन होता है और ऐसे हमारा फॉर्मेटिंग का पूरा सिस्टम ऑन हो जाता है। और ये जैसे ही फॉर्मेटिंग का सिस्टम हमारा ऐसे चलने लगता है, हमारा फ़ोन एक बार और रिबूट होता है और रिबूट होने के बाद रेडमी लिख के आ जाता है और पूरा फ़ोन हमारा आहिस्ते आहिस्ते इरेज हो जाता है। दोस्तों इसमें हमारा कोई भी बैकअप नहीं मिलता है, फ़ोन का सारा बैकअप चला जाता है और पूरा फ़ोन हमारा इस तरीके से ऑन हो जाता है। और आप लोग अभी स्क्रीन पे देख भी सकते हैं, ये Redmi Note 9 ही है और इसको हम अभी फॉर्मेट कर रहे हैं, यानी रीसेट कर रहे हैं, क्योंकि ये हमारा फ़ोन काफ़ी हैंग कर रहा था। अभी ये हमने इसको फॉर्मेट कर दिया है और इसके अभी आगे का सेटिंग क्या है ये इस वीडियो में आप लोगों को मैं बता रहा हूँ। तो आप लोग देख सकते हैं सेटिंग कैसे करना है। ये इंडिया सेलेक्ट करना है, फिर नेक्स्ट पे क्लिक करना है और नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद फिर यहाँ पे नेक्स्ट करना है, फिर यहाँ पे टिक का ऑप्शन है उस पर टिक करना है, फिर नेक्स्ट कर देना है, फिर स्किप द स्टेप करना है, फिर नेक्स्ट करना है, फिर यहाँ पे स्किप का ऑप्शन है, स्किप कर देंगे। फिर उसके बाद एक्सेप्ट पे क्लिक करेंगे और एक्सेप्ट पे क्लिक करने के बाद ये फिर नेक्स्ट कर देंगे। फिर यहाँ पे एग्री का ऑप्शन आ जाएगा दोस्तों और एग्री के बाद सर ये एग्री के बाद ऐसे हम जैसे ही चूज करते हैं अपना बैकग्राउंड, पूरा फ़ोन हमारा इस तरीके से ऑन हो जाता है। तो अभी आप लोग देख सकते हैं ये फ़ोन हमारा काफ़ी हैंग कर रहा था पहले और अभी इसको हमने रीसेट कर दिया है सेटिंग से, तो ये हमारा पूरा फ़ोन अभी ऑन हो चुका है और बढ़िया चल रहा है। तो दोस्तों इस तरीके से आप लोग भी अपना फ़ोन को रीसेट करके आसानी से ठीक कर सकते हैं। दोस्तों अगर हमारी ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thank you friends.